नमस्कार दोस्तों, CBTF अर्णव यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है South Africa Tour of India का पहला T20 match इंडिया और South Africa के बीच दिनांक the 9th of June 2022 at 7 p.m. को अरुन जेटली स्टेडियम डेली पर खेला जाने वाला है 100% इंडिया और South Africa के क्रेट मैच प्रेडिक्शन दोस्तों हमारी लगातार टॉस प्रेडिक्शन, मैच भविश्यवानी, पावर प्लेज को रन, पहली पारी में कितने रन बनेंगे, बैक टू बैक पास होती जा रही है हमारे टैलीग्राम लिंक से कनेक्ट होना है, वो डिस्क्रिप्शन में दिये हुए टैलीग्राम लिंक पर, क्लिक करके हमारे चैनल से जुड सकते है अगर इंडिया पहले बल्ले बाजी करेगी, तो 6 ओवर में 40-49 के बीच में स्कोर बन सकते है वहीं अगर साउथ आफ्रिका पहले बल्ले बाजी करेगी तो, 20 ओवर लंबी पारी में 142-173 के बीच में स्कोर बनाएगी आज के इस्ती 20 माच में, पहली पारी के 6 ओवर में रन बनेगी, सेशन येस जाएगा सेशन येस जा सकता है दोस्तों आने वाले सभी के क्रेट मैच प्रेडिक्शन के सभी विडियों के बारे में आपको तुरंत पता चल जाए उसके लिए आप अभी हमारे CBTF अरनव यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोनों टीमों के पुराने रिकॉर्ड और आज की फार्म के अनुसार इस मैच में इंडिया के 55 प्रतिशत जीतने के चांस है वहीं साउथ आफरिका द्वारा इस मैच में 45 प्रतिशत जीतने की उम्मीद है इस मैच में टॉस कौन जीतेगा हमारी 100% माच भविश्यवानी के अनुसार इस माच में Toss Prediction Toss South Africa जीतेगी इस माच में Toss Toss South Africa जीतेगी Today match Toss Prediction is South Africa अगर आपको किसी भी तरह का कोई डाउट हो, कोई जानकारी लेनी हो तो आप comment box में message कर सकते हैं हमारी टीम आपको तुरंट reply करेगी अब हम आते हैं मुद्दे की बात पर कि Today kick rate match prediction आखर आज का माच जीतेगा कौन उससे पहले हम दोनों टीमों के संभावित खेलने वाले 11 खलाडियों के बारे में चर्चा कर लेते हैं इंडिया की और से खेलने वाले खलाडियों की सूची इस प्रकार हो सकती है के एल राहुल, कैप्टन, इशान किशन, श्रैस आयर, हार्दिक पैंडिया, रिशब बंध, वीक, दीपक हुडा, अकसर पतेल, हर्शल पतेल, गुवनेश्वर कुमार, अवेश खान, युजवेंद्रा चाहल, साउथ आफ्रिका की और से खेलने वाले खलाडियों की सूच इस प्रकार हो सकती है। जिन दोस्तों ने अभी तक वीडियों को लाइक नहीं किया है, वो जल्दी से मेरे वीडियों को लाइक कर दें। इसी के साथ मैं अपना वीडियों समाप्त करती हूँ।